सर्दियों के मौसम में बैंगन से बनी हुई चीज़ें बहुत ही मज़ा देती है और अगर उसके अंदर थोड़ी सी वैरायटी मिल जाए तो फिर क्या ही बात है। आज मैं आप लोगों के साथ एक ट्रेडिशनल रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बंगाली है और इसको baingan bhaja कहा जाता है या फिर आप tawa fry baingan भी कह सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, आइए देखते हैं। इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पे दो टेबलस्पून बेसन, उसके अंदर मैंने डाला नमक और कश्मीरी लाल मिर्चें एक एक टीस्पून। धनिया इसके अंदर थोड़ा सा ज़्यादा पड़ेगा तो मैं डाल रही हूँ इसके अंदर दो टीस्पून धनिया। उसके बाद जो नॉर्मल वाली लाल मिर्चें हैं मैंने आधी टीस्पून डाली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और उसके बाद इसको कैरामलाइज इफ़ेक्ट देने के लिए चीनी डाली जाती है। और उसके अलावा जो सबसे ज़रूरी है वो है भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा, तो वो भी एक टीस्पून डाला और इसको मिक्स करके अच्छे से एक साइड पे रख देंगे। उसके बाद बैंगन को देख लेते हैं। जब आप बैंगन ख़रीदेंगे तो आप कोशिश करें कि पीछे इस तरह लंबी स्लिट वाला निशान ना हो, बल्कि गोल गोल निशान हो, क्योंकि जो लंबी स्लिट वाला होता है उसके अंदर बहुत ज़्यादा बीज होते हैं और बैंगन जो है वो वज़न में हल्का होना चाहिए, ठीक है। और इसको एक एक सेंटीमीटर के स्लाइसेस में हम इस तरीके से काट लेंगे। अब जो मसाला हमने तैयार करके रखा था उसके अंदर सिंपली इसको रोल करना है और साइड पे रखते जाना है। इसको कोई पेस्ट नहीं बनाना है क्योंकि मसाले में जो नमक है वो बैंगन के मॉइस्चर को बाहर निकालेगा और इसको जब हम 30 मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये सारा मसाला इसके ऊपर चिपक जाएगा। और जो पैन है इसके अंदर हम सिंपली तेल डालेंगे। सरसों का तेल हो तो बहुत ही अच्छा है, अगर नहीं है तो फिर आप दूसरा भी कोई तेल यूज़ कर सकते हैं। तेल ज़्यादा गर्म ना हो तभी आप बैंगन को सेट कर दीजिए क्योंकि हमें इसको यहीं पर पूरा तरीके से पका लेना है। तो मैं इसको ढककर तकरीबन चार मिनट के लिए मीडियम हीट पे पका रही हूँ और उसके बाद हम इसको फ्लिप करेंगे। मैंने चूँकि नीचे काफ़ी सारा तेल डाला था इसलिए मैं दोबारा से तेल नहीं डाल रही, लेकिन अगर आपने कम यूज़ किया है तो आप फ्लिप करने से पहले ऊपर थोड़ा सा तेल ड्रिज़ल कर लें तो अच्छा रहेगा, तो इवन कलर आएगा, ठीक है। और इसके अंदर जो कैरामलाइज इफ़ेक्ट आया है वो चीनी की वजह से आया है, लेकिन अगर आप चीनी स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। अब मेन चीज़ ये है कि आप देखें कि बैंगन अच्छे से गला हुआ होना चाहिए। यहाँ मुझे आठ मिनट लगे हैं, हो सकता है कि आपके वहाँ पे दस मिनट या मैक्सिमम बारह मिनट भी लग सकते हैं। आप इसको पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर जैसे वो लोग करते हैं, मतलब Khichdi के साथ, तो मैंने वैसे ही सर्व किया है। इसके साथ एक रायता भी दिया जाता है जो कि बहुत मज़े का लगेगा। मैंने जो रायता बनाया है तो मैंने उसके अंदर सिंपली नमक, काली मिर्चें, चाट मसाला और पिसा हुआ सूखा हुआ धनिया हो, पुदीना होता है वो डाला है और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्चें। ज़रूर बनाइए, अपना फीडबैक दीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।